स्वामी नारायन हरे वचनामरत लोया प्रक्रणनू सोलमू वासना कुंठित अने निर्मुण थयानू स्वामी नारायन हरे संवत अढ़ार सोने सित्तो तेरना माक्षर्वदी चौदशने दिवस संध्यारती थया केडे श्रिजी महराज गाम श्रे लोया मद्ये सुरा वक्तना दरवार मा ढोलिया उपर विराज मानता ने धोलो खेस पेर्य हतो तथा गरम पोस्नी राती डगली पेरी हती तथा माथे धोलो फेंटो बांध्य हतो ने बीजे दोले फेटे करीने बोकानी वाली हती ने बोताना मुखार विन्यागल परमहंस तथा देश देशना रिवक्तनी सबावराईने बेठी हती पची श्रिजी महाराज बल्याजे सरवे परमहंस परस्पर प्रश्ण उत्तर करो एम कहिने ओतेज प्रश्ण पुछो जे जेने वासना कुंठित न थाई होई ने जेने वासना कुंठित थाई गई होई ने जेने वासना निर्मून थाई गई होई तेना शा लक्षन छे, पची मुक्तानन स्वामिये ए प्रश्णनों उत्तर करवा मांडियो पन थयो नहीं, त्यारे श्रिजी महाराज बिल्याजे जेनी वासना कुंठित न थय होई, तेनी इंद्रियोनी वृत्ती विश्रयमा चोटी जाय, ते पाची विचारे करीने पन नि अने जने कुंठित वासना थय गी होई, तेनी वृत्ती विश्रयमा ततकाल प्रवेश करे नहीं, अने कदाचित वृत्ती विश्रयमा प्रवेश करी जाय, ने ते वृत्ती ने पाची वाले, तो तरत पाची वले, पन विश्रयमा आसक तथाय नहीं, अने जने वासना निर मुल थाई गई होई, तेने तो जागरत ने विशे, सुशुप्तिनी पेठे, विशय नो अभाव वर्ते, ने सारा नरसा जे विशय, ते बे समान पने जणाई, अने पोते गुणातित पने वर्ते त्यारे गोपाणन स्वामिये पुछुजे, वासना कुण्ठी तो होई, पन ते मुल माती ट्रली नती जती, तेनु शुण कारण छे त्यारे शुजी माराज बुल्याजे, एनो उत्तर एचे जे, आत्मनिष्ठा रूप, एव जे ग्नान, तथा प्रकृतिना कारिय, एवा जे पदार्त मात्र, तेने विशय, अनासक्ति रूप, एव जे वैराग्य, तथा ब्रह्मचरियादिक रूप जे धर्म, तथा महात् हीत, एवी जे भगवाननी भक्ति, एच चार माना, जे मां सम्पूर्ण होई, तेने वास्ना निर्मुर्ण थै जाये छे, अने एच चार मां, जेटली न्युन्ता रहे छे, तेटली वास्ना निर्मुर्ण थती नथी, पछी श्रिजी महाराज बुल्याजे, लिव अमे प् चिये जे, मुमुक्षुने भगवाननी प्राप्तिने अर्थे, अनन्त साधन करवाना कया छे, तेमा एक एवो मोटू कयू साधन छे, जेने करी ने सर्वे दोश्टली जाये, ने तेमा सर्वे गुणावे, त्यारे ए प्रष्ण नो उत्तर, पर्महंस्वाते थैव नहीं, पची श्रिजी माराजे, एनो उत्तर गरोजे, भगवाननु मात्म्य, जेम कपिल देव जिये, देव हुती प्रत्य कहुशे जे, मदभयात वाति वातो, अयम सुर्यस्त पति मदभयात, एवी रिते, अनन्त प्रकारना महात्मे सहित, एवी जे भगवाननी भक्ती, ते जेन होई, तेना दोश मात्र टली जाये छे, अने तेने ग्नान, वैराज्य, धर्म, ए न होई, पौपने सर्वे आवे छे, माटे ए साधन सर्वमा मोटू छे, अने वली श्रिजी माराजे प्रश्ण पुशोजे, जे कपटी होई, ने ते बुद्धी वालो होई, माटे पुतान कपटने जनावादे नहीं, तेनु कपट केवरिते कलाई, ते कहो, त्यारे एनो उत्तर ब्रह्मा नन्स्वामिये केरोजे, जेनी बैठक उठक, ते जे सस्संग नो द्वेशी होई, अने संतनुने भगवाननु गसातू बोलतो होई, ते पासे होई, तेने करीने ते उलखा पण बिजिरिते तो न उलखाई, पची ए उत्तर ने श्रिजी महराजे मान्यो, अने पची पूते बोल्या, जे एवानो संग न करतो होई, तो क्यम कलिये, त्यारे ब्रह्मा नन्स्वामिये कहोजे, कोईक देशकालनु विशम पणु आवे, त्यारे एनु कपट कलाई जा क्यारे श्रिजी महराजे कहूजे, ए ठीक उत्तर कर्यो, अने वली श्रिजी महराजे प्रश्ण पुछो, जे एवो कयो एक आवगुणु छे, जे ज्यने करीने सर्व गुण मात्र, ते दोशरूप थेई जाये छे, ते कहो, क्यारे श्रिपात देवान स्वामी बोल्याजे भगवानना भक्तनों जे द्रो करे, तेना जे सर्वेगुण ते दोशरूप थेई जाये छे, पची श्रिजी महराज बिले आजे, ए उत्तर प्रंखरो, पण अमे तो एनो उत्तर बिजोधारो छे जे, सर्वेगुणे संपन न होई, ने जो भगवानने अलिंग समस्तो पण मुर्तिमान न समझे, ए मोटो दोश छे, एने करीने, एना भिजा सर्वेगुण दोशरूप थेई जाये छे, अने वली श्रिजी महराजे, प्रश्न पुछोजे, संतनों अभाव, शाने करीने आवे छे, ते कहो, पची एनो उत्तर, पर्मंसे करवा मांडियो, पण थ नहीं, त्यारे श्रिजी महराजे, एनो उत्तर केरो जे, जेने मान होई, तेने संतनों अभावावे छे, केम जे, जे मानी होई, तेनो एवो सभाव होई जे, जे पोताने वखाने, तेमा सो अवगुण होई, ते सर्वेने पड़्या मुखीने, तेमा एक गुण होई, तेन अने जे पुताने वखान तो न होई, ने तेमां सो गुण होई, तेसथरवेने पढ़्यामकीने, तेमां कोईक ज्योतेओ एक आउगुण होई, तेने बहु मानीने, त्यनों प्रथम तो मन तथा वचन त्यने करिने द्रो करे ने पशी देहे करिने पन द्रो करे माटे ए मान रूप मोटो दोश छे अने ते मान समझु माज होई ने भुला मान न होई एम जानवु नहीं भुला मातो समझु करताई जाजु होई छे पशी मुक्तानन स्वामिये श्रीजी महाराद ने प्रश्ण पुछो जे हे माराज ए मान केम टले त्यारे श्रीजी महाराज बुला जी जे भगवान नू महात्म्य अत्तिशै समस्तो होई तेने मान न आवे केम जे जुओने पुद्धव जी केवाड आया हता ने निती शास्त्रमा कुषण हता ने देहे करीने राजा जेवा हता पन जो भगवाननू मात्म्य समस्ता हता तो गोपियोंने विशे भगवाननो स्नेजवईने त्यनी आगर होतानू मान न रहूं अने एम बोल्या जे ए गोपियों ना चरण नीरज जेने अडती होई इवा जे व्रक्ष लता त्रून गुच्छ ते माहेलो हूँ कोईक थाओं अने तुलसी दास जिये कहुशे जे तुलसी जाके मुखन से भूले निक से राम ताके पग की पहनिया मेरे तन की चाम एम जेने भुले पन भगवान नू नाम मुखती निसरे तेने अर्थे उताना शरीर ना चर्मना जुडा कराविया पे तोजी भगवान ना भक्त होई ने भगवान नू निरंतर नामस्मरण बजनकिर्तन वंदन करता होई ने जो भगवान नू महात्म्य समस्तो होई तो तेने आगल शू मान रहे नज रहे माटे महात्म समझे त्यारे मान जाये छे पन महात्म्य समझे अविना तो मान जतु नथी ते सारो जेने मान टालवू होई तेने भगवान नू ने संतनू महात्म्य समझवू इती वचनाम्रतम एरिते लुया प्रक्रणनू सूल्मू वचनाम्रत जेते थैवू स्वामी नान हरे स्वामी ने वातो प्रक्रणच सर्वदेशी समझन। स्वामी नान हरे स्वामी वात करीजे जारे हुँ पुर्वाश्रमा हतो त्यारे मुने खंबे एक मोटु गुम्डु थैवोतु तेनी पीडा गणी थै। ते वखते जाग्रत मा अर्धर रात्रीने समय महराज पधार्या ने मुने दर्शन दिदा। ते पीडु पितांबर पेरिवतु ने बीजु रातु पितांबर ओडिवतु ने मस्तक ने उपर दक्षीनी पाग धारी हती। ने ललाट ने विशे केसर चंदनी अर्चा सहिद कंकुनो चानलो शोभिरयोतो ने चाखडियू उपर चड़्या अता। एवी शोभाने जोई ने मारी वृत्ती तो ते मुर्ती मा प्रोवाई गई। ने पची गुमडु फुटी गईू ने पीडा पन तड़ी गई। पची महराज पन हसी ने अद्रश थे गया। पची ते दाडे थी ते मुर्ती अखंड देखाती। पची जारे अलयय मोडे महराज ना आमे प्रथम दर्शन करया त्यारे रदे मा देखाती जे मुर्ती ने आ मुर्ती ब्याए एक थे गई। एवु जोईने महराद ने सर्वकारणा कारण ने सर्व अवतार नावतारी पुर्षोतम समझीने में महराद नो सर्वत कृष्ट निश्चे करेो हो। पछी वड़ी स्वामिय वाद करीजे अमें नाना आता त्यारे एक मार्गी सादुनों महंत सभा करीने बैठेल त्या जईने पादरी डोश्यूने खेस्वी ने ते महंत ने प्रश्ण पुछो जे कार्य शूने कारण शूं । त्यारे ते कहेजे अमने एवु आवडे नई ने मुने तो कोई ये सिख्वेल नहीं, पछी अमने कहे जे, तमे उत्तर करो, त्यारे मैं कहूं जे, भगवान कारण, निया सर्वे शुरुष्टी ते कारिय, त्या तो सोव बौठा पड़ी गया, एम सबा जीती, स्वामिनान हरे, स्वामिय वात करीजे, बाजरो भेडो करीने भगवान भजवा, विजु काई डोल करे, पार नहीं पड़े, अने रूपिया आशे, ते मरी जाशू त्यारे पड़े रहे शे, एकाई जाजा कामना नहीं, जेतला अवश्य जोईये, ते तला भेडा करीने मुली जाशे, ने मुलगी वासना रहे शे, स्वामिनान हरे, स्वामिय वात करीजे, आ नियम छे एबव मोटी वात छे, ने जे दिवस धर्म मा फेर पड़े, ते दितो कोई वात उभी नहीं रे, माटे नियम खबड़दार थिने पालवा, एविशे घणिक वात करी, स्वामिनान हरे, स्वामिय वात करीजे, एक हरीजन पासे, संत जन सोई सदा, एक किर्तन बोलावी ने कहुं जे, आजना किर्तन मा तो चार वेद, खट शास्त्र ने अधार पुरान आवी जाये छे, एवात चमत कारी छे, अजय को में गया कि शाड़् एविक वात करीजे खटना करीजोंकि एवाप जना किरिए कि एक लात करी लिएत